वैसे दोस्तों अगर रियलमी का फ़ोन है तो, और अभी अभी आपने पिछले एक साल में बाय किया है, highlight is 108 megapixel camera and Dimensity 900 processor, तो 5G है। चलिए दोस्तों चालू करते हैं आज की भी Technews, इस हफ्ते की पहली news. And what better way to start the news other than WhatsApp news. जी हाँ, व्हाट्सएप में एक ज़बरदस्त <laughs> फीचर आ रहा है दोस्तों। अब आप किसी से भी लास्ट सीन जो है वो हटा सकते हो। वैसे ही हमने इसके बारे में बात की हुई है, लेकिन अब रोल आउट होना चालू हो गया है। कुछ स्पेसिफाइड कॉन्टैक्ट जिसको आपको लास्ट सीन स्टेटस दिखाना नहीं है वो आप कर पाओगे। अगर आपको एनेबल करना है पहले तो अपडेट कीजिए व्हाट्सएप, एंड then settings में जाइए, अकाउंट में जाइए, प्राइवेसी में जाके या तो एवरीवन, माई कॉन्टैक्ट्स, नोबडी, या फिर माई कॉन्टैक्ट्स एक्सेप्ट, ऐसे आप चूज कर पाओगे और उन लोगों जो भी आप चूज करोगे उनको आपका लास्ट सीन स्टेटस नहीं दिखेगा। एक चीज जरूर आपको दिखनी चाहिए, वो है लाइक बटन और सब्सक्राइब बटन, या लाल बटन। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो लाइक तो कर ही दीजिए दोस्तों। वैसे दोस्तों हमारे ऑफिस में सबसे महंगा जो एक पीसी है ना वो आ गया है। पीसी नहीं है, मैक है, मैक स्टूडियो, स्टूडियो डिस्प्ले के बारे में बात कर रहा हूँ। उसका अनबॉक्सिंग एंड फर्स्ट इंप्रेशंस नहीं, फर्स्ट इंप्रेशन नहीं किया हुआ है, एक्चुअल जो यूज करने वाले हमारे इधर वीडियो एडिटर, उनसे बात करके हमने पूछा कि मैक स्टूडियो कैसा है, जरूर जाके देखिएगा, बहुत ही अलग और इंटरेस्टिंग वीडियो बनाया हुआ है। बात करते हैं पोल की दोस्तों। हमने पूछा था कि आप डायमेंसिटी 8100 बेस्ड स्मार्टफोन के लिए एक्साइटेड हो, because that is really a really great chipset. तो 63% लोगों ने येस कहा है, 37% नो। क्यों भाई 37% नो क्यों? क्योंकि सीरियसली अगर अच्छे प्राइस में आता है 8100, it will be really good. वैसे दोस्तों <laughs> पिछले 10-15 दिनों से आपको पता है ट्विटर पे क्या चल रहा है। जी हाँ, एलॉन मस्क ने एक्वायर करने की कोशिश की और उसके पहले उन्होंने एडिट का पोल डाला था। ट्वीट्स जो होते हैं उन्हें एडिट करना बहुत बड़ी बात है, लेकिन उससे प्रॉब्लम्स भी क्रिएट हो सकते हैं। लेकिन अब जो फीचर आने वाला है ना एडिट, उसके बारे में एक चीज़ पता चल रही है कि आप ट्रैक कर पाओगे ट्वीट की हिस्ट्री। इसका मतलब किसी ने पहले बार एक कुछ ट्वीट किया, उसके बाद में उसे एडिट किया, तो पहला जो प्रीवियस फर्स्ट वर्जन है वो आप देख पाओगे। जो भी हिस्ट्री में चेंजेस हुए हैं उस ट्वीट के, सब कुछ आप देख पाओगे। I think that is a good thing. इसका मतलब ऐसे नहीं है कि किसी ने कहा कि भाई ये फ़ोन अच्छा है और उसके बाद में उन्होंने कहा कि अच्छा नहीं है, तो ये दो अलग-अलग चीज़ें हो गई ना, तो आपको पता चलेगा अच्छा पहले बोला था, बाद में नहीं अच्छा बोला था। सो या गुड। ऑलराइट, सैमसंग का दोस्तों, सैमसंग गैलेक्सी एम सीरीज का और एक नया फोन आ रहा है, Samsung Galaxy M53, and this is 5G phone. April 22 को लॉन्च होने वाला है। इसका मतलब अगले 5 दिनों में लॉन्च होगा। वन ट्वेंटी हर्ट्ज की एमोलेड स्क्रीन आती है एंड 25 what का फास्ट चार्जिंग आने वाला है। The highlight is 108 megapixel camera and Dimensity 900 processor, तो 5G है। इसकी प्राइस 25 से 30 हजार के बीच में होने वाली है, ऐसे कहा जा रहा है। Let's see, let's wait and watch. वैसे दोस्तों वन प्लस नॉर्ड के T W S, OnePlus Nord Buds N, इसके स्पेसिफिकेशंस आ गए हैं जो अभी इसी महीने लॉन्च होने वाला है। 12.4 point एम एम के ड्राइवर्स हैं। I think they are pretty big. कोई भी दूसरे वन प्लस के जो बड्स वगैरह उसमें इतना बड़ा ड्राइवर नहीं है। I P fifty three rating है, तीस घंटे की बैटरी लाइफ है, 94 milli second low latency mode है इसके अंदर, डॉल्बी एटमॉस को सपोर्ट करते हैं एंड ब्लूटूथ 5.2 कनेक्टिविटी है। So good. वैसे अलग अलग कलर ऑप्शंस भी आते हैं, moonlight white and twilight black. ANC नहीं है इसके अंदर और प्राइस 5000 के नीचे। Let's see. और दोस्तों Xiaomi ने आज उनका Xiaomi Pad 5 टीज कर दिया है। यस, फाइनली इतने दिनों से हम बात कर रहे हैं कि Xiaomi उनका टैबलेट क्यों नहीं ला रहे हैं, लेके आ रहे हैं। अप्रैल 27 को ये लॉन्च होने वाला है एंड ट्वेंटी सेवन को वैसे बहुत बड़ा इवेंट है, मल्टीपल डिवाइसेस लॉन्च होने वाले हैं, उसमें से Xiaomi Pad 5 भी है। uh, वैसे चाइना में पिछले साल ही ये लॉन्च हो गया था, बट ओवरऑल बहुत अच्छा है। 11 इंच की स्क्रीन, टू के प्लस स्क्रीन है, वन ट्वेंटी हर्ट्ज है, एट सिक्सटी प्रोसेसर आता है, 13 मेगापिक्सल का डुअल कैमरा है, eight thousand seven hundred twenty milli ampere की बैटरी है। सो ओवरऑल लुकिंग गुड। इसकी प्राइस जो आई हुई है चाइना में that is one nine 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 yuan, इसका मतलब पच्चीस हज़ार तक भी आ जाता है दोस्तों in India. It will be really good one. वैसे अगले हफ्ते में दोस्तों कम से कम मैं साजिद से बात कर रहा था, कुछ 8-9 अनबॉक्सिंग होने वाले हैं। ओ my God, उसमें से एक होने वाला है realme GT Neo 3 या अप्रैल 29 को ये लॉन्च होने वाला है। तो अगले हफ्ते या उसके नहीं, अगले ही हफ्ते end of the next week आ जाएगा इसका अनबॉक्सिंग, और इसलिए सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। लेकिन अगर realme GT Neo 3 के बारे में बात करूं तो पिछले महीने चाइना में वो लॉन्च हो गया था एंड eighty one hundred Dimensity eighty one hundred इस प्रोसेसर पे साढ़े चार हज़ार मिली एम्पियर की बैटरी है। Highlight is one fifty watt fast charging along with that Dimensity eight one zero zero. Price अगर इसकी दोस्तों पच्चीस तीस हज़ार के बीच में या तीस हज़ार के नीचे आ गई, I think it will be really great. वैसे दोस्तों टैबलेट अब Xiaomi launch कर रहा है तो फिर Realme भी लॉन्च करेगा। ऑलरेडी उन्होंने लॉन्च कर दिया उनका realme Pad, लेकिन अब realme Pad Mini जो है वो उन्होंने कंफर्म कर दिया कि इंडिया में वो लॉन्च करने वाले हैं। जी हाँ, ये LT variant होने वाला है, वाईफाई वेरिएंट होने वाला है, 8.7 इंच की एच डी प्लस स्क्रीन होने वाली है। एफ एच डी होती तो, but it is going to be cheaper, budget range का है। Unisoc T six one six processor है, three G B RAM, four G B RAM, ऐसे अलग अलग वेरियंट्स आने वाले हैं। सिक्सटी फोर हंड्रेड मिली एम्पियर की बैटरी है, एटीन वॉट चार्जिंग है और प्राइस अराउंड टेन थाउजेंड, टेन इलेवन थाउजेंड तक आ जाएगा। तो अगर आपको एक बड़ा स्क्रीन का टैबलेट चाहिए in a budget of ten thousand, this one is it. वैसे दोस्तों अगर Realme का फ़ोन है तो, और अभी अभी आपने पिछले एक साल में बाय किया है तो बहुत जल्दी आपके पास realme UI 3.0 आने वाला है। वैसे realme UI 3.0 का अर्ली एक्सेस रोड मैप जो है वो अनवील कर दिया है सेकेंड क्वार्टर ऑफ 2022 में। तो सबसे पहले तो Realme GT जो है, GT series के फ़ोन है, उनमें सबसे पहले आने वाला है। उसके बाद में Realme 8, Realme 8S, उसके बाद में Realme Narzo 30, हाँ जी हाँ, Realme Narzo 30 ये अप्रैल में इसी महीने आने वाला है। और X7, Realme 9i May 2022 and Realme X3 जो है दोस्तों एंड Narzo 30 Pro ये एंड Realme 9 ये आपको जून 2022 में मिलने वाला है। अपडेट।
Finally Realme GT 2 RAM के बारे में बता दूं, मतलब उसके स्पेसिफिकेशंस आ गए। तो इसमें दोस्तों eight one twenty eight and twelve two fifty six G B ऐसे दो अलग अलग वेरिएंट्स होने वाले हैं। अगर कलर्स के बारे में बात करूं तो अगेन पेपर है इसमें, paper white, steel black and paper green. हाँ, पीछे का टेक्सचर ऐसे ही कुछ होने वाला है। वैसे मई फोर्थ को realme GT 2 launch है, सो या अगले महीने। चलिए दोस्तों, इसी के साथ होती है आज की इस हफ्ते की पहली TechNews नंबर 1328 खत्म इधर ही। अगर अच्छी लगी लाइक जरूर कीजिए, सब्सक्राइब नहीं हो कर दिया, शेयरिंग करना आपके हाथ में, रिमाइंड करना मेरे हाथ में है। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो तक keep tracking and stay safe.